नमस्कार, मैं हूं देवांशु, आप देख रहे हैं News4Nation. Patna में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। हम ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि गंगा का जल स्तर है जो उसमें लगातार वृद्धि हो रही है और अभी गंगा का जो water label है वो खतरे के निशान को पार कर गया है। आपको बता दें कि गंगा का जो water label खतरा डेंजर जो लाइन है वो 48.6 है, लेकिन आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि ये 70, ये 48.70 तक छू रहा है, यानी कि 10 सेंटीमीटर गंगा अपने खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि गंगा में लबालब पानी है और जो बहाव है पानी का वो काफ़ी तेज़ है। ऐसे में लगातार जो जल आयोग के, के जो कर्मचारी हैं, जो अधिकारी हैं, लगातार तमाम स्थिति पर नज़र बनाए हुए हैं। हमारे साथ बात करने के लिए जल आयोग के कर्मचारी हैं जो तमाम स्थिति पर नज़र बनाए हुए हैं। सर, ये बताइए कितना water label है अभी?
अभी तो सेवेंटी है, सेवन अथी एट पॉइंट सेवन जीरो है।
खतरे के निशान को पार कर गया।
हाँ, डेंजर लेवल क्रॉस कर गया है।
सर, इन दिनों देखा गया है कि bihar में उस रूप में बारिश हो नहीं रही है, तो पानी इतना मात्रा में कहाँ अदर स्टेट्स का ये सारा पानी आ रहा है गंगा में।
हाँ, अदर स्टेट का है।
हम्म।
अभी हम ज़्यादा नहीं बोल सकेंगे, अभी हम लोगों के ऊपर में प्रतिबंध है।
चलिए, इनका साफ तौर पे कहना है कि ये अभी ज़्यादा नहीं बोल सकते, लेकिन हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखा देते हैं कि गंगा में पानी का ज़बरदस्त बहाव चल रहा है। गंगा खतरे के निशान को पार कर गई है। जो water label है वो करीब 10 सेंटीमीटर ऊपर बह रहा है। आपको बता दें कि ये जो गंगा में पानी जो आया है वो अदर स्टेट में जिस तरीके से लगातार बारिश हो रही है उसका असर गंगा नदी में देखने को मिल रहा है। खासकर बक्सर में पुलिस प्रशासन ने रोक लगा दी है स्थानीय लोगों को कि वो किसी भी तरह गंगा नदी में ना नहाएं, क्योंकि पानी का बहाव बहुत ही ज़्यादा है। इस वक्त हम एनआईटी घाट पे मौजूद हैं जहां पर ये मीटर लगाया गया है। ये हर साल रहता है यहाँ पर, और जहां पर ये शो किया जाता है कि कितना water label Ganga का है। केंद्रीय जल आयोग का ऑफिस भी है पटना एनआईटी में, जहां पे ये तमाम जो स्थिति है उस पर नज़र बनाए रखी हुई है। तो कुछ आप दूसरी छोर पर देख रहे हैं कि जिस तरीके से पानी का इजाफा गंगा नदी में हुआ है, तो युवाएं जो हैं कुछ वो लगातार यहाँ पर गंगा नदी के जलस्तर को देखने के लिए आ रहे हैं। आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि जो यूथ्स हैं, क्योंकि आसपास का जो इलाका है वो कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ है, तो यूथ जो है वो गंगा नदी जिस तरीके से जलस्तर बढ़ा है उसको देखने के लिए लगातार आ, बैठे हुए हैं। आपको बता दें कि bihar में दोनों स्थिति एक साथ चल रही है। एक तरफ सुखाड़ दक्षिण bihar में है, लेकिन पटना में गंगा नदी पूरी तरह से भर चुकी है। आप तस्वीरों में देख रहे हैं, ये तस्वीरें हम आपको News4Nation यूट्यूब चैनल के माध्यम से दिखा रहे हैं, जहां गंगा के पानी का बहाव अत्यधिक तेज़ है और लगातार अलर्ट मोड में केंद्रीय जल आयोग भी है। लगातार चीज़ों पे नज़र बनाई हुई किस जिस तरीके से बीते 24 घंटों में लगातार water label जो पटना के गंगा नदी का है वो जलस्तर वो बढ़ रहा है। कहीं ना कहीं इनके लिए भी चिंता की बात है। आपको ये भी बता दें कि bihar में हाल ही में सीएम नीतीश कुमार ने सुखाड़ को लेकर एक समीक्षा बैठक की थी।
जिसमें बैठक में कई निर्णय ले गए थे, लेकिन फिलहाल गंगा नदी के water label बढ़ जाने से कहीं ना कहीं आप ये कह सकते हैं कि पटना के लोगों के लिए भी बाढ़ का खतरा सर पर मंडरा रहा है, क्योंकि बीते 24 घंटे में लगातार पटना में गंगा के जलस्तर में वृद्धि हो रही है और अगर इसी तरह की वृद्धि और भी जारी रही तो कहीं ना कहीं आने वाले वक्त में संकट भी पैदा हो सकता है। आपको बता दें कि बक्सर में गंगा नदी में 30 अगस्त तक गंगा के घाटों पर किसी भी तरह की गतिविधियां पर रोक लगा दी है, जिसमें कि स्नान करना भी शामिल। अब कोई भी व्यक्ति घाटों के किनारे बक्सर में स्नान नहीं कर सकता है। जिले में हाई अलर्ट के बाद छुट्टियों को भी कैंसिल कर दिया गया है। कर्मचारियों को मुख्यालय में रहने का आदेश दिया गया। गंगा के जलस्तर में उफान ने रेड लेवल पार कर लिया। इस बीच गंगा का जलस्तर बढ़ने के क्रम लगातार जारी है। डैम से छोड़े गए पानी बक्सर पहुंच रहा है और बक्सर से सीधा पटना पहुंच रहा है। वहीं मौसम विभाग ने बक्सर से लेकर पटना तक अगले कुछ दिनों तक अच्छी बारिश की संभावना जताई है। इधर जल स्तर में तेजी को देखते हुए जिला प्रशासन पूरी तरह सतर्क और मुस्तैद है। आपको ये तस्वीरें दिखा रहे हैं News4Nation यूट्यूब चैनल के माध्यम से, जहां पर आप तस्वीरों में देख रहे होंगे गंगा का जल स्तर लगातार बढ़ रहा है और तमाम चीज़ों पर जिला प्रशासन और केंद्रीय जल आयोग की टीम नज़र बनाई हुई है। आपको बता दें कि अभी फ़िलहाल पटना में गंगा 10 सेंटीमीटर खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। गंगा से जुड़ी हुई हर लेटेस्ट अपडेट आपको हम देते रहेंगे। आप देखते रहिए News4Nation.